स्वागत है आपका हमारे चैनल KHANDWAL CLASSES में। आज हम पढ़ रहे हैं class 7 chapter number 6 history. Chapter का नेम है Town traders and craftpersons। तो इस वीडियो में हम सिर्फ इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को ही कवर करेंगे, क्योंकि इसको मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ मैं इस चैप्टर को। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक Playlist है, उसमें आपको मिल जाएगा। मैंने आपके एसएसटी पार्ट का एक Playlist बना रखा है, तो उसमें आपको सारे जो वीडियोज हैं आपके हिस्ट्री के, इवन ज्योग्राफी के, सिविक्स के, तो वो आपको वहाँ पर अवेलेबल है। You can watch here. Okay, now start this video. MCQs है आपके स्टार्टिंग में, तो उसका पहला क्वेश्चन है the city of Masulipatnam is present located in, मतलब मसूलीपट्टनम जो सिटी है वो प्रेजेंट टाइम में जो है कहाँ पर लोकेट है। तो इसका जो राइट आंसर है आपका वो है बी, आंध्र प्रदेश में। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है Masulipatnam was famous for, Masulipatnam किसके लिए फेमस है? ठीक है, तो Masulipatnam all of these answer आएगा, क्योंकि तीनों के लिए ही फेमस है, कलमकारी, पेंटेड चिन्स और स्पीसीज, सॉरी स्पाइसीज मतलब मसाले, इन तीनों के लिए ही फेमस है। थर्ड क्वेश्चन है तंजौर या फिर Thanjavur was the capital of administrative centre of, ठीक है, तंजावुर जो है वो किन आ, मतलब किस एम्पायर की कैपिटल थी? तो उसका राइट आंसर है आपका चोल। नेक्स्ट है in the north western region the Sher Shah Suri Marg, मतलब जो जीटी रोड है, ग्रांड ट्रंक रोड, इसको किसने बनवाया था? शेरशाह सूरी ने बनवाया था। ठीक है, तो ये कहाँ से कहाँ तक है? ठीक है, नॉर्थ वेस्ट पार्ट में, तो उसका राइट आंसर है सोनार गांव से लेके पेशावर तक, जो कि पाकिस्तान में है। ठीक है, आगे है हमारा क्वेश्चन जो कि फिल इन द ब्लैंक्स है, तो हम इसको पहला क्वेश्चन देखते हैं। The battle of Talikota was fought in, ठीक है, तालिकोटा का जो बैटल है वो कौन से टाइम में फोर्ट हुआ था? तो इसका राइट आंसर है मिड सिक्सटीन सेंचुरी। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है Masulipatnam is situated on the coast, ठीक है, किस कोस्ट मतलब कौन से कोस्ट के आज पास मसूलीपट्टनम सिचुएटेड है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका कोरोमंडल। ठीक है, ये वाला रॉन्ग है, इसको आप फील मत करना, Coromandel is right answer. Next है Surat is is situated on the bank of, Surat किस रिवर के बैंक पर सिचुएटेड है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका तापी। ठीक है, तापी आपका राइट आंसर होगा, यहाँ से लिख लो।
नेक्स्ट है the Sindh sorry the city of Masulipatnam was particular particularly famous for, मतलब मसूलीपट्टनम जो सिटी है वो किस लिए फेमस है, ठीक है। तो उसका राइट आंसर होगा आपका एक तो chintz, C H I N T Z E S, chintz, और एक है आपका कलमकारी, ठीक है। इन दोनों के लिए जो मसूलीपट्टनम है वो फेमस है। आगे देखते हैं हम इसके वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, name the first Delhi Sultan whose establish many towns, ठीक है। ऐसा पहला दिल्ली सुल्तान कौन था जिसने काफ़ी सारे टाउन्स को एस्टेब्लिश किया था, बनाया था, तो उसका राइट आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है, name the Sufi sant whose dargah is located in Ajmer. Ajmer में जो है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, ठीक है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। नेक्स्ट है third question, what are the pagodas. Pagodas क्या होते हैं, ठीक है। तो पैगोडाज का मैंने आपको आंसर लिख दिया है। A pagoda is a Buddhist centre of worship, यानी कि बुद्धिस्ट सेंटर होता था वर्शिप का, ठीक है, जो बुद्ध के, बुद्ध की पूजा का स्थल। नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth, name the capital of Vijayanagar empire. Vijayanagar empire का कैपिटल हम्पी है, तो इसका भी आंसर मैंने आपको लिख दिया है। नेक्स्ट है, why was the Surat famous world wide. Surat जो है पूरे विश्व में क्यों फेमस है, तो उसका राइट आंसर है कॉटन टेक्सटाइल के लिए, ठीक है, फॉर कॉटन टेक्सटाइल। आगे हम देख रहे हैं शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर, जिनमें पहला क्वेश्चन है what was the criteria of classification of towns, मतलब टाउन्स को क्लासीफाइड जो किया गया था वो किस क्राइटेरिया के बेसिस पर किया गया था, तो उसका जो आंसर है वो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। मैं तो थोड़ा जूम कर देता हूँ, ये इसका आंसर है। Town were sorry town were classified on the basis of function that they performed, यानी कि कोई भी टाउन है वो किसी स्पेसिफिक फंक्शन को परफॉर्म करते थे वो तो उसी के हिसाब से वो टाउन डेवलप होता था। और फंक्शन क्या होते थे, या तो कैपिटल टाउन्स, टेम्पल टाउन्स, या फिर पिलग्रिम्स टाउन्स, या फिर क्राफ्ट टाउन्स, या फिर कॉमर्शियल टाउन्स, या फिर ट्रेडिंग टाउन्स। तो ये इसका आंसर है, आप यहाँ से नोट कर लें। अब देखते हैं हम इसका सेकंड क्वेश्चन, वो है which trade flourished in the medieval period, मतलब कौन सा ऐसा ट्रेड है जो कि मेडिवल पीरियड में बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ था या फिर फ्लोरिश हुआ था, तो उसका आंसर मैंने नीचे आपको लिख रखा है। तो ये आपका सेकंड का आंसर है। एक तो weaving and other handicraft also develop greatly during this period, मतलब वीविंग और हैंडीक्राफ्ट के जो ट्रेड थे वो इस पीरियड में ज़्यादा डेवलप हुए थे। और भी कुछ थे जैसे इंडियन स्पाइसीज, ठीक है, इंडियन मसालों का व्यापार, टेक्सटाइल का है, लेदर का है, जेम्स का है, ठीक है, सैंडवुड लैंड का है, मेटल्स का है, पेयर्स का है। तो मतलब इन सभी चीज़ों का जो है ट्रेड किया जाता था, ठीक है। Foreign compete because of foreign country में इनकी जो डिमांड थी वो क्या थी, ज़्यादा थी, ठीक है। तो यहाँ से आप इसका आंसर नोट कर सकते हो। आगे हम देखते हैं question number third, what is Kalamkari work. Kalamkari work क्या होता है and why it is called so, और इसको जो है कलमकारी क्यों कहते हैं। तो इसका आंसर मैंने आपको ऊपर लिख रखा है, ठीक है, ब्लैक कलर में मैंने सारे आंसर अलग अलग कलर में लिखे हैं ताकि आप उनको अच्छे से राइट कर सको। तो देखो, Kalamkari is an ancient style of hand painting, मतलब हाथ से पेंटिंग की जाती थी, उसे हम कलमकारी कहते थे, ठीक है। और ये जो पेंटिंग है या तो कॉटन के कपड़ों पे की जाती थी या सिल्क के कपड़ों पे की जाती थी, ठीक है। विथ ए टैमरिंड पेन, मतलब इमली, टैमरिंड क्या होता है उसका पेन बना के की जाती थी। यूजिंग नेचुरल डाई, और उसमें सारी जो डाई है वो नेचुरल यूज की जाती थी, कोई केमिकल वाली डाई यूज नहीं की जाती थी, ठीक है। पेरिस कलमकारी जो वर्ड है वो डेराइव किया गया है पर्शियन वर्ड से, जिसका नेम है कलम, ठीक है। और कलम का मीन्स होता है पेन और कारी का मीन्स होता है क्राफ्टमैनशिप, यानी पेन से क्राफ्टमैनशिप करना ही कलमकारी होता है, ठीक है। आगे हम देख रहे हैं फोर्थ क्वेश्चन शॉर्ट का, what was the importance of big and small traders in medieval period, यानी कि जो बिग और स्मॉल ट्रेडर्स हुआ करते थे उनका मेडिवल पीरियड में क्या इम्पोर्टेंस था, ठीक है। तो देखो, बिग और स्मॉल दोनों ही टाइप के जो ट्रेडर्स होते थे उनका मेडिवल पीरियड में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। पहला है they sold textile and spicy in the above part above port bought gold ivory from Africa, यानी कि ये जो है टेक्सटाइल या फिर स्पाइसेस को एक तरह से सेल करते थे और उसके बदले में गोल्ड वगैरह इवोरी वगैरह वो लेके आते थे अफ्रीका से, ठीक है। एंड स्पाइसेस है, टिन है, चाइनीज ब्लू पोट्री है एंड सिल्वर है, ठीक है, वो साउथ एंड साउथ एशिया और, और चाइना को वो सप्लाई किया करते थे, ठीक है। ये आपका फोर्थ क्वेश्चन है, तो यहाँ से नोट कर लीजिए। अब हम चलते हैं इसके लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन आंसर पर। तो इससे पहले अगर आप अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, ठीक है। वीडियो पर लाइक तो ज़रूर बनता ही है। और साथ ही साथ अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर वीडियो को देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपके नीचे एक रेड आइकन का बटन है सब्सक्राइब का, उसको सब्सक्राइब करके इसको चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो देखते हैं लॉन्ग का जो पहला क्वेश्चन है वो है वाई डू यू थिंक, आप ऐसा क्यों सोचते, sorry, why do you think town grow around the temple. ठीक है, मतलब हमारे आ, अनुसार जो टेंपल है वो टाउन, टाउन जो है वो टेंपल के अराउंड क्यों ग्रो होते थे, इस चीज़ का हमें एक एग्जांपल देके समझाना है। तो देखो नीचे पहला का आंसर हमने लिखा हुआ है town grow around temples because temple are the always central of the economic and society. Temple जो होते थे या इकोनॉमिक के लेवल से देखे या सोसाइटी लेवल से देखे, सबका एक सेंट्रल पॉइंट हुआ करता था। Temples authorities use their wealth to finance trade and banking, है ना, मतलब जो टेम्पल अथॉरिटीज होती थी वो अपने वेल्थ को यूज करती थी बैंकिंग पर्पस के लिए। And also the large number of pilgrims provide ample opportunity for traders, मतलब ज़्यादा जो पिलग्रिम्स होते थे, ज़्यादा टेम्पल्स होते थे, वो एक तरह से ट्रेडर्स को भी या फिर आर्टिशियंस को भी एक तरह से अट्रैक्ट करते थे। ठीक है, तो ट्रेडर्स और आर्टिशियंस जो कि फॉरेन कंट्री के फॉरेन आर्टिशियन या फॉरेन जो ट्रेडर्स होते थे वो वहाँ पर बिजनेस के बारे में सोचते थे और वो वहाँ पर एक तरह से अर्निंग का सोर्स उनको समझते थे। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, how did Surat develop as a major trading town. मतलब सूरत जो है एक बहुत बड़ा ट्रेडिंग टाउन है, तो वो किस प्रकार से डेवलप हुआ था। And port on the western coast of India, ठीक है, इंडिया के वेस्टर्न कोस्ट पर, वेस्टर्न पार्ट पर। ठीक है, जैसे कि आपको पता है सूरत जो है एक पोर्ट है जहाँ से माल को सप्लाई किया जाता है बाय वाटर शिप्स के द्वारा। तो इसका आंसर मैंने नीचे लिखा हुआ है, the textile of the Surat were famous, मतलब सूरत का जो टेक्सटाइल है वो पूरे वर्ल्ड में फेमस है। And their gold lace border, जिसको जरी कहते हैं, जरी कोटा, ठीक है, गोल्ड, गोल्ड लेस बॉर्डर होता था साड़ियों पे, had a market in West Asia, Africa, Europe, मतलब यहाँ से जो ये टेक्सटाइल का माल है वो इन कंट्रीज में सप्लाई किया जाता था। And seventeen of in the seventeen the Portuguese, मतलब जो पुर्तगाली लोग थे वो डच है, इंग्लिश है, मतलब हर तरह की जो फैक्ट्रीज हैं वो एक तरह से यहाँ पर लगाई गई थी। और जैसा कि आपको पता है अंग्रेज़ों ने जो फर्स्ट टाइम पे जो ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी उन्होंने भी सूरत में ही जो अपनी जो फैक्ट्री है या अपनी कंपनी है वो वहीं पे ही एस्टेब्लिश की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how can you say that Hampi was an administrative as well as temple town. मतलब हम्पी जो है वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव टाउन है और एक टेम्पल टाउन है, ये हम कैसे कह सकते हैं। तो उसका आंसर देखो, Hampi was an temple town as well as were the hub of cultural activities, मतलब दोनों का ही एक तरह से हब था Hampi. The Mahanavami festival was grand and important festival celebrated in Hampi. मतलब महानवमी का जो फेस्टिवल है वो अच्छे से सेलिब्रेट किया जाता था हम्पी में, इसलिए वो टेंपल मतलब पिलग्रिम्स कंट्री भी हम उसे कह सकते थे, ठीक है। और वहाँ पर काफ़ी सारे जो गेस्ट है फॉरेन वो भी आया करते थे, तो वहाँ के जो किंग थे वो उनको रिसीव किया करते थे। एंड इस प्रकार से वो एक तरह से दोनों ही दोनों ही हिसाब से क्या है सेंट्रल पॉइंट बन चुका था उस टाइम पे हम्पी। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, how did Masulipatnam get its name. Masulipatnam को मसूलीपट्टनम किस हिसाब से नाम मिला था एंड इसका इम्पोर्टेंस क्या है, तो वो हम समझते हैं। तो देखो मसूलीपट्टनम जो है इसका तेलुगु लैंग्वेज में मीनिंग है पोर्ट सिटी, ठीक है। It was famous because it was one of the most important ports of the ancient and medieval period. मतलब उस टाइम का ये एक ही फेमस और एंशिएंट एक तरह से पोर्ट था। It was major trading port of the British, French and Dutch in the seventeen century, ठीक है। जब सेवनटीन सेंचुरी में इन लोगों का एक तरह से फेमस पोर्ट हुआ करता था मसूलीपट्टनम। और इसको नाम क्यों मिला है, ठीक है, नाम इसलिए मिला है क्योंकि ये जो है इसमें जो मेन गेट है कुछ ऐसे मीन टाइप का बना हुआ था, ठीक है। अगर आपने इस चैप्टर का Explanation video नहीं देखा है तो वहाँ पर आप देख सकते हो, उसमें मैंने आपको अच्छे से इसको एक्सप्लेन किया है। और ये जो आपका वीडियो है कंप्लीट होता है क्योंकि इसमें सारे क्वेश्चन आंसर्स मैंने आपको कंप्लीट करा दिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत। बट प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें नहीं किया है तो, और हमारे इस वीडियो को लाइक प्रेस करें। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।